Classes. तो कैसे हैं आप सभी? आप लोग देख रहे हैं Rikky Aadeez की क्लासेस। तो इंग्लिश जैसा कि आप जानते हो, हम लोग बचपन से लेटर्स से लेकर हम लोगों ने अल्फ़ाबेट पढ़ा, फिर वर्ड पढ़ा, फिर बहुत सारे सेंटेंसेस को हम लोगों ने ट्राई किया बचपन में। तो आप लोग को पता होगा कि लेटर से स्टार्ट करता हूँ मैं, ओके। तो लेटर चलते हैं, हम लोग एक बार रिवीजन करते हैं। जैसे आप देखते होंगे ए बी सी डी वगैरह, ये सारे लेटर्स होते हैं। तो लेटर्स से हम अब बनाने की कोशिश करेंगे एक वर्ड। जो मैंने एक लेटर ले लिया ए, ए से मैंने बनाया एप्पल, एप्पल मेरा हो गया वर्ड। अब हम लोगों ने दो चीज़ स्टेप कवर कर लिया, यानी कि लेटर से वर्ड की तरफ आ गए। अब हम वर्ड से एक sentence, no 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 sentence नहीं, हम वर्ड से बनाएंगे phrase. तो डेफिनेशन देखते हैं, a phrase is a group of words या फिर phrase are a combination of two or more words. यानी कि डेफिनेशन से पता चल रहा है कि phrase जो होता है वो टू are more words का कॉम्बिनेशन होता है, सेंटेंस के अंदर ये पाए जाते हैं। ओके, बहुत ही ईजिली हम इसको पहचानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक वर्ड से, एप्पल से। ओके, आइए देखते हैं। एप्पल मेरा एक वर्ड था, मैं एप्पल के पहले ए, एन और द इन तीन आर्टिकल्स का यूज़ करके इसको phrase बनाऊंगा तो हो जाएगा एन एप्पल, दी एप्पल, यानी कि ये हो गया phrase. एन एप्पल phrase है और दी एप्पल phrase है, आप दोनों भी लगा सकते हो, नो प्रॉब्लम। बट आपको एन देखना है कि वावेल के साथ लगाना है और ए आपको कॉन्सोनेंट के साथ लगाना है। ओके, तो आपका एक ये क्लियर हो गया डाउट। आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए, एन एप्पल एक phrase था जो दो वर्ड का था। अब हम नेक्स्ट phrase की तरफ बढ़ते हैं और उसमें हम एडजेक्टिव का यूज़ करके phrase को बढ़ा बढ़ाने की कोशिश करेंगे, एक्सटेंड करेंगे। तो मैंने मान लिया ए रूम, मैंने लिखा ए रूम। अब मैं इसको लिखूंगा ए ब्यूटीफुल रूम, एक सुंदर कमरा। तो ये हमारे पास तीन वर्ड आ गए जो कि आपके phrase हैं। तो मैंने देखा आपको रूम यानी Noun है, ये किसी संज्ञा का यानी व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम होता है, और इसके पहले आर्टिकल यानी आर्टिकल और संज्ञा के बीच में एडजेक्टिव लगा देंगे अगर, तो वह हो जाएगा तीन वर्ड का phrase, और वो एडजेक्टिव है ब्यूटीफुल, अ ब्यूटीफुल रूम। आप ये भी कह सकते हो the beautiful room. तो हम लोगों ने यहाँ पर phrase को तीन वर्ड में बनाने की कोशिश की है। इस तरह से आप the very beautiful flower आप कह सकते हो, फोर वर्ड में आपका phrase बन जाएगा। ओके, तो एक बात मैं और बताना चाहूँगा, जो अभी अभी आपने सीखा है phrase बनाना, वो noun phrase है, ठीक है, उसका नाम है noun phrase. आइए हम लोग देखते हैं verb phrase, क्योंकि phrase को वर्ब से भी बनाया जा सकता है। वर्ब का आप लोगों को मैं बता दूं वर्ब क्या होते हैं। वर्ब वैसे तो दो तरह के होते हैं, एक हेल्पिंग वर्ब और एक मेन वर्ब, ठीक है। तो हेल्पिंग वर्ब देखिए जो होते हैं हमारे साथ, is, am, are, was, were, has, have, had, Can, could, may, might, ठीक है, मस्ट, शुड, ये सारी चीज़ें हेल्पिंग वर्ब है, ठीक। अब आप इससे वर्ब को मॉडिफाई करके verb phrase बनाएंगे। अभी तक नाउन को मॉडिफाई किया गया था, noun phrase बन गया था। मॉडिफाई करना मतलब नाउन के पहले कुछ और एक्स्ट्रा बातें बताना, जैसे द ब्यूटीफुल रूम। अब हम इसमें वर्ब को मॉडिफाई करेंगे, जैसे कि लिखा ही is going, तो हमने गो को क्या किया, मॉडिफाई कर दिया गोइंग,
और ये इज़ हेल्पिंग वर्ब से गो को मॉडिफाई कर दिया गया जो कि कंटिन्यूअस में चला गया, तो ये बन गया आपका verb phrase. नेक्स्ट देखते हैं, he can smell the flower. तो यहाँ पे कैन स्मेल द फ्लावर ये आपका verb phrase है। कैन स्मेल आपका सिर्फ और सिर्फ कैन स्मेल verb phrase है। ओके, जहाँ मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, देखिए। उसके बाद he has read the book, has read आपका verb phrase है, and he has been playing for two hours, यहाँ पे हैज़ बीन प्लेइंग आपका verb phrase है। आई होप आपको ये अच्छा लगा वीडियो देखने में। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पार्ट टू लेकर आएंगे और उसमें हम और डिटेल से जानेंगे कि एडजेक्टिव phrase और इन्फिनेटिव वगैरह ये सब क्या होते हैं, जीरेंड, ये सारे फ्रेजेस के बारे में चर्चा करेंगे। See you in the next video, bye bye.